नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 24 फरवरी को हुए उमेश पाल हत्याकांड में पुलिस शिद्दत से दो महिलाओं को तलाश रही है। ये दो महिलाएं कौन हैं, किस पे कितना इनाम है और इन महिलाओं से पुलिस क्या हासिल करना चाहती है, ये हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले ये बता दें कि इस हत्याकांड को अंजाम देने में छः शूटर्स शामिल थे, जिसमें से कि एक शूटर usman choudhary मारा गया है। पांच अभी पुलिस गिरफ्त से दूर है, जिन पर इनाम की राशि ढाई लाख से बढ़ा करके पाँच लाख कर दी गई है। इसमें mafia don atique ahmed का बेटा असद भी शामिल है। इनाम की राशि बढ़ाने के दो मायने हैं, यानी कि पुलिस को कोई सुराग नहीं मिल रहा है इसलिए इनाम की राशि बढ़ाई गई, या पुलिस को सुराग मिल गया है इसलिए इनाम की राशि बढ़ाई गई। आप खुद सोचिएगा, समझिएगा। 24 फरवरी का ये कांड है और अभी तक पुलिस पांच शूटर्स के मामले में खाली हाथ है। अब बात उन दो महिलाओं की जिन पर पुलिस कस रही है शिकंजा, तलाश रही है ताकि मामले के तह तक पहुंच सके। Umeshpal murder case में जिन दो महिलाओं की तलाश है उसमें अतीक की पत्नी शाइस्ता और दूसरी रुखसार है। अतीक को फंडिंग करने के आरोपी नफीस बिरयानी ने अपनी क्रेटा कार रिश्तेदार रुखसार को बेची थी। रुखसार की क्रेटा कार से ही शूटरों ने उमेश पाल की हत्या की थी। पुलिस को जब तक रुखसार की जानकारी मिलती वो घर छोड़ करके भाग चुकी थी। करेली पुलिस समेत अन्य टीमें उसकी तलाश में छापेमारी कर रही है। अभी तक पुलिस ने नफीस के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की है, सिर्फ वो पूछताछ ही कर रही है। अब बात shaista parveen की, जो mafia don atique की पत्नी है। शुरू में वो सामने आई, cm yogi को चिट्ठी लिखी, अपने दो बेटों को लेकर के कोर्ट पहुंची कि बेटे नाबालिग हैं, पुलिस उन्हें उठा ली है। बाद में पता चला कि उन्हें बाल संरक्षण गृह में भेज दिया गया है। तब तक police shaista parveen को लेकर के बहुत ज़्यादा संजीदा नहीं थी। उसे ऐसा लगा जैसे कि जानबूझ करके रिपोर्ट में नाम डाल दिया गया है, उनकी कोई भूमिका नहीं आई। लेकिन जैसे ही वीडियो सामने आई जिसमें shaista parveen शूटर साबिर के साथ दिख रही हैं, वैसे ही पुलिस के कान खड़े हो गए और अब वो shaista parveen तक जल्दी से जल्दी पहुंचना चाहती है, इसीलिए उन पर पच्चीस हज़ार का इनाम घोषित किया है। पहले वो वीडियो देखिए कि किस तरीके से वो उनके साथ साबिर चल रहा है।
एक फोटो अरमान के साथ भी है shaista parveen की। साबिर और अरमान दोनों उमेश पाल हत्याकांड के शूटर हैं। इसके अलावा धूमनगंज इलाके में रहने वाली लेडी डॉन के नाम से कुख्यात एक महिला के साथ भी शाइस्ता नजर आई हैं। पुलिस रिकॉर्ड में वह मर्डर केस में जमानत पर रिहा है, उसके खिलाफ कई मुकदमे दर्ज है। लेडी डॉन से भी shaista parveen की नज़दीकी है। आपको एक बात बता दें कि जब atique ahmed को लग गया कि उसका और उसके भाई अशरफ का बाहर निकलना मुश्किल है, तब धीरे-धीरे वो गैंग की कमान अपने बेटे असद और पत्नी shaista parveen को सौंपने लगा। shaista parveen की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं भी है, क्योंकि अतीक एक बार सांसद, पांच बार विधायक रह चुका है। बहुत अच्छी तरह से जानता है कि बिना राजनीतिक संरक्षण के गैंग को चलाना मुश्किल है। लिहाजा shaista parveen को बीएसपी में शामिल करा दिया और साथ में बीएसपी से ये वायदा भी ले लिया कि नगर निकायों के चुनाव में उन्हें मेयर का प्रत्याशी बनाया जाएगा प्रयागराज का, और वो राजनीतिक राह पर चल पड़ी। साथ में गैंग को पर्दे के पीछे रह करके लीड भी करने लगी। अंदाज़ा लगाइए कि इस हत्याकांड को अंजाम देने के लिए अतीक परिवार कितनी बारीकी से जाल बुन रहा था और अपने को बचाने के लिए बेटे असद की लोकेशन लखनऊ में दिखाई गई, मोबाइल को जानबूझ करके फ्लैट पे छोड़ा गया। जिस समय हत्याकांड हुआ उसी दौरान जो है उसके एटीएम कार्ड से पैसा निकाला गया ताकि ये साबित किया जा सके कि उस समय तो मौके पर था ही नहीं, लेकिन असद कर बैठा बहुत बड़ी गलती। मौके पे वो सामने आकर चलाने लगा गोली और माफिया डॉन का जो प्लान था वो हो गया फेल, आ गया सब कुछ सामने और पत्नी shaista parveen की भी कलई धीरे-धीरे खुल गई कि वो भी शूटर्स के साथ मिल करके प्लान रच रही हैं और उनका भी मकसद है गैंग को आगे बढ़ाने की, क्योंकि अतीक का निकलना मुश्किल लग रहा है। तो इन दो महिलाओं की जब तक पुलिस पहुंच नहीं जाती है उन तक, तब तक केस का खुलना मुश्किल है। shaista parveen अब मेन आरोपियों में से एक बन गई है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.